हेलो बच्चों, कैसे आप सभी लोग? आज हमारा मैथ्स का नाइन्थ चैप्टर जिसका नाम है Decimal fractions, इसका हम प्रॉब्लम सेट कौन सा करने वाले हैं? 38। ओके, हम इसका problem Set 38 करेंगे, जिसमें आपको क्वेश्चन क्या है यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिया हुआ है read the decimal fraction and write down the place value of each digit. यहाँ पे आपको क्या बोल रहे हैं, आपको ये डेसिमल जो फ्रैक्शन दिया गया है इसको आपको रीड करना है और इसमें जो भी प्लेस है, मतलब जो भी एक एक नंबर है उनकी प्लेस वैल्यू लिखना है। तो ये कैसे करेंगे, पहले हम एक्सरसाइज जो हमारा प्रॉब्लम सेट है स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें सीख लेते हैं। आपको याद होगा तो हमने स्टार्टिंग में किया था प्लेस वैल्यू लिखना कैसे, लिखते कैसे, वो हमने सीखा था, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वही सेम चीज़ फ्रैक्शन के साथ भी करना है। तो देखो मैं आपको पहले समझा देता हूँ कैसे करते हैं। यहाँ पे देखो नीचे खाली जगह है, मैं बताता हूँ। देखो हमें यहाँ पे जो डेसिमल फ्रैक्शन में प्लेस वैल्यू लिखना बोला गया है वो सिर्फ हमें दो डिजिट की लिखना है इस प्रॉब्लम सेट में। देखो मैं आपको बताता हूँ, फॉर एग्जांपल हमने एक नंबर कंसिडर किया ट्वेंटी एट पॉइंट वन फाइव। तो देखो ये देखो पॉइंट के लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड मतलब इस साइड, ये वाले साइड दो डिजिट है वन टू, और पॉइंट के राइट साइड मतलब ये वाले साइड में दो डिजिट है। तो ऐसा हमें प्रॉब्लम सेट में करना है, दो दो जो डि-, दो डिजिट पॉइंट के लेफ्ट में, दो डिजिट पॉइंट के राइट में, या एक डिजिट भी हो सकती है, लेकिन दो डिजिट से ज़्यादा हमें ये प्रॉब्लम सेट में नहीं बोला गया है, ठीक है। तो देखो ये तो हमें पता है कि हमने सीखा था ना, इस प्लेस को क्या बोलते हैं, जो पहला प्लेस रहता है हमारा रहता है यूनिट, ये रहता है हमारा यूनिट, ठीक है। उसके बाद ये वाला प्लेस हमारा क्या रहता है, ये रहता है हमारा टेंस, ठीक है। अब देखो ये हमारा यूनिट है, ये टेंस है, लेकिन जब पॉइंट के आप राइट साइड आओगे तो ये वाला जो हमारा वन है, ये कौन सी प्लेस है, ये है tens, T N T H S, tens है हमारा, टेंस, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, टेंस बोलते हैं। लेकिन ये यूनिट के बाद इस साइड जो आएगा, पॉइंट के ये साइड आएगा, उसको हम बोलते हैं टेंस, टी ई एन। देखो टी ई एन के बाद ऐसा था, इसमें T E N T H S. तो उसी तरीके का टेंस के बाद क्या आता है, देखो यहाँ पे अगर एक और नंबर रहता है, समझ लो थ्री रहता, तो ये क्या हो जाता है, यूनिट टेन, उसके बाद क्या आता है, हंड्रेड आता है ना, ये क्या बन जाता है, हंड्रेड, ये हमारा है हंड्रेड। लेकिन देखो यहाँ पे देखो ये यूनिट है, ये पॉइंट के इस साइड है, ये टेंथ है, तो इसको हम हंड्रेड नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, हन-, हंड्रेड इस तरीके से आएगा, ठीक है। देखो हमारा पहला नंबर जो रहेगा पॉइंट के लेफ्ट साइड में, वो पहला नंबर क्या रहेगा हमारा, यूनिट रहेगा ये वाला। उसके बाद जो रहेगा क्या रहेगा, वो टेंस रहेगा, उसके बाद हंड्रेड, हंड्रेड रहेगा, ठीक है, हंड्रेड प्लेस रहेगा। लेकिन पॉइंट के राइट साइड में जब आओगे, राइट साइड में जो पहला नंबर पड़ेगा वो क्या रहेगा, टेंथ्स, ठीक है। उसके बाद वाला रहेगा हंड्रेड्स, ओके। इस तरीके से हम लिखते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। चलो हम स्टार्ट करते हैं।
प्रॉब्लम सेट पे चलते हैं, मैं आपको, मैंने आपके लिए लिख के रखा है, हम स्टार्ट करते हैं, आप भी पेन और बुक लेकर बैठ जाओ, साथ साथ में आप भी करो, ओके। तो देखो यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है क्वेश्चन क्या हमारा problem Set 38 का। देखो, read the decimal fraction and write down the place value of each digit. मतलब हमें क्या बोल रहे हैं कि जो मैं फ्रैक्शन यहाँ पे दिया गया वो रीड करना है और हर एक डिजिट का हमें प्लेस वैल्यू लिखना है। तो देखो मैंने यहाँ पे आपके लिए आसानी हो समझने के लिए लिख के रखा है। यहाँ पे नंबर से हमारे जो भी है, यहाँ पे उनके डिजिट क्या है वो लिखा है और उनका प्लेस नेम क्या है और यहाँ पे प्लेस वैल्यू हम लिखेंगे जो डिजिट का रहेगा, ओके। अब फॉर एग्जाम्पल हमें यहाँ पे दिया गया सिक्स पॉइंट वन थ्री, हमारा पहला, पहला समय क्या है सिक्स पॉइंट वन थ्री। अब देखो सबसे पहले हम ये वाला डिजिट देखते हैं सिक्स, तो हमने सिक्स यहाँ पे लिखा। अब देखो सिक्स कौन से, कौन सी प्लेस पे है, प्लेस नेम क्या है उसका, यूनिट पे है ना। पॉइंट के जो लेफ्ट साइड पे पहला नंबर रहेगा वो क्या रहेगा, यूनिट। तो ये सिक्स है यूनिट प्लेस पे, तो इसकी वैल्यू क्या जाएगी। देखो अगर आपको इसकी वैल्यू जाननी है ना, जो पॉइंट के राइट साइड पे है उस पर आप उंगली रख दो अपनी, तो आपको अपने आप इसकी वैल्यू पता चल जाएगी। तो देखो सिक्स अकेला है, ठीक है, तो इसका मतलब इसकी है क्या रहेगी वैल्यू, सिक्स, ये इसकी प्लेस वैल्यू है सिक्स। ये हमारा हो गया। अब यहाँ पे देखो ये गलती से रॉन्ग हो गया, मैं आपको बताता हूँ। अब देखो हमने पॉइंट के लेफ्ट साइड के जो था हमने उसका प्लेस वैल्यू लिख दिया। पॉइंट के राइट साइड में आते हैं, हमें कि-, किसका वैल्यू लिखना है, प्लेस वैल्यू वन का। तो देखो हमने वन लिखा, वन की, वन का प्लेस नेम क्या है, देखो वन कहाँ पे है, पॉइंट के इस साइड है, तो ये क्या रहेगा टेंथ्स, ठीक है। तो हमने यहाँ पे टेंथ्स लिखा है। अब इसका प्लेस वैल्यू क्या है, प्लेस नेम हमने जान लिया, प्लेस, प्लेस वैल्यू क्या है। तो हमें क्या करना है सबसे पहले, देखो हमने लेफ्ट साइड का निकाल लिया, तो हम क्या करेंगे, पहले लिख देंगे ज़ीरो, उसके बाद पॉइंट डाल देंगे, ठीक है। ये हमने ज़ीरो और पॉइंट लिख दिया। अब देखो यहाँ पे हमें वन की वैल्यू निकालनी है, तो हम यहाँ पे वन लिख देंगे, ओके। तो कितना हो गया इसका प्लेस वैल्यू सिक्स, वन का ज़ीरो पॉइंट वन। अब हम आते हैं थ्री पे। थ्री देखो थ्री कहाँ पे है, ये टेंस के बाद क्या आता है हंड्रेड्स, तो थ्री का प्लेस नेम क्या है हंड्रेड्स, और इसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी। सबसे पहले देखो हम पॉइंट के राइट साइड लिख रहे हैं, तो हमें सबसे पहले लिख देना है ज़ीरो पॉइंट, उसके बाद हमें इसकी वैल्यू लिखनी है। अगर आप पॉइंट के राइट साइड की वैल्यू लिख रहे हो तो सबसे पहले आपको ज़ीरो पॉइंट लिखना है, उसके बाद आगे लिखना है, ओके। ज़ीरो पॉइंट लिख दिया। अब हमें थ्री की प्लेस वैल्यू देखनी है, तो थ्री लिखने से पहले हमें देखना है थ्री से पहले कितने नंबर आते हैं, पॉइंट, पॉइंट के ये साइड ही देखना है। तो थ्री से पहले अगर आप देखोगे एक नंबर आता है, हमें पॉइंट के इधर नहीं जाना, सिर्फ पॉइंट के ये साइड देखना है। तो थ्री से पहले एक नंबर सिर्फ आ रहा है, तो हमें पहले एक ज़ीरो डालना पड़ेगा, उसके बाद हम थ्री लिखेंगे। तो हमारा इसका प्लेस वैल्यू क्या हो गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे करते हैं, आपको अच्छे समझ में आएगा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या है forty eight point eight four, तो यहाँ पे देखो, हमें सबसे पहले किसकी प्लेस वैल्यू देखनी है, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। हमें सबसे पहले फोर की प्लेस वैल्यू देखनी है। तो फोर कहाँ पे है देखो, यहाँ से देखो ये यूनिट है, ये हमारा टेंस है, तो फोर कहाँ पे है, फोर है हमारा टेंस पर। अब देखो यहाँ पे आप फोर लिखोगे। अब आपको चेक करना है कि फोर के आगे कितना नंबर आता है। हमें पॉइंट की ये साइड नहीं जाना है, सिर्फ पॉइंट के इधर तक ही देखना है। तो फोर के आगे अगर देखेंगे सिर्फ एट आता है, तो हमें एक ज़ीरो डाल देना है। तो क्या हमारा फोर्टी, मतलब कि फोर का प्लेस वैल्यू क्या है, फोर्टी। ठीक है, देखो हम पॉइंट के अभी लेफ्ट साइड के देख रहे हैं, तो पॉइंट के राइट साइड पे हम उंगली रख देते हैं ताकि हमें कंफ्यूज नहीं हो। हमने फोर का प्लेस वैल्यू निकाला, फोर का क्या हमारा आया था फोर्टी, क्योंकि फोर है और उसके आगे कितना नंबर है, एक नंबर, तो एक जीरो डाल दिया। अब हमें निकालना है एट का प्लेस वैल्यू। तो एट देखो यहाँ पे हमने लिखा, एट का प्लेस नेम क्या है, यूनिट पे है। ठीक है, तो यूनिट से उसका प्लेस नेम और एट की वैल्यू क्या है, तो पहले आपको एट एट लिखना है। उसके आगे देखो कोई नंबर है नहीं है, तो हमें सिर्फ एट ही रहने देना है, मतलब कि जो हमारा एट का प्लेस वैल्यू क्या है, एट है। ठीक है, अब हमारा हो गया पॉइंट के ये साइड का। अब हमें पॉइंट के राइट साइड ये वाले का प्लेस वैल्यू निकालना है, तो आपका क्या करो, लेफ्ट साइड वाले पे उंगली रख दो। अब देखो जब भी हमें पॉइंट के राइट साइड वाले की वैल्यू निकालना हो तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, अभी देखो एट का हमें निकालना है, तो सबसे पहले हम लिख देंगे ज़ीरो पॉइंट, उसके बाद हम प्लेस वैल्यू इसकी निकालेंगे। अब देखो एट कहाँ पर है, एट है टेंस प्लेस में, तो इसके पहले कोई नंबर आता है क्या, पॉइंट आपको इधर नहीं देखना, सिर्फ यहाँ तक ही पॉइंट तक ही देखना है। इसके पहले कोई नंबर आ रहा है नहीं, तो आपका सिर्फ ज़ीरो पॉइंट एट आ जाएगा। उसके बाद देखिए हमारा क्या है फोर, तो अभी हमें फोर की प्लेस वैल्यू निकालनी है, तो सबसे पहले देखो हमें पॉइंट के राइट साइड की वैल्यू निकाल रहे हैं, तो सबसे पहले आप लिख दो ज़ीरो पॉइंट। अब देखो फोर से पहले कोई नंबर आ रहा है, हाँ एट आ रहा है, तो सबसे पहले आपको एट की जगह ज़ीरो लिखना है, उसके बाद फोर है तो खुद फोर को लिख देना है। तो हमारा क्या प्लेस वैल्यू आया फोर का, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। इस तरीके से आप सिंपली कर सकते हो। ठीक है, चलो थर्ड वाले पे चलते हैं। हमारा देखो यहाँ पे थर्ड है, थर्ड में हमें देखो अभी क्या करना है, अभी हमें वापस पॉइंट के लेफ्ट साइड का पहले प्लेस वैल्यू निकालना है। तो हम क्या करेंगे, राइट साइड साइड वाले पे अपनी उंगली रख देते हैं। अब देखो लेफ्ट साइड में क्या हमारा सेवेंटी टू, सबसे पहले सेवन का हम प्लेस वैल्यू निकालेंगे, सेवन लिखा, सेवन का प्लेस नेम क्या है, देखो यूनिट टेन, टेंस प्लेस में है तो इसका है टेंस यूनिट प्लेस नेम है। अब देखो अब सेवन का हमें प्लेस वैल्यू जानना है, तो सबसे पहले आप सेवन लिखो यहाँ पे, उसके आगे कितना नंबर है देखो कितना नंबर है, एक नंबर है सिर्फ, ये टू, तो एक ज़ीरो डाल देंगे। ओके, उसके बाद देखो हमारा क्या है टू है, टू का प्लेस नेम क्या है, यूनिट प्लेस पे है ना, देखो यूनिट पे है तो यूनिट से प्लेस नेम। इसका प्लेस वैल्यू क्या है, देखो टू को हमें टू लिखना है पहले, उसके बाद उसके आगे कोई नंबर है क्या? नहीं है। हमें सिर्फ पॉइंट के ये साइड ही देखना है, कोई नंबर है आगे? नहीं है, तो ना सिर्फ टू आएगा। अब देखो हमें पॉइंट के राइट साइड का अभी प्लेस वैल्यू निकालना है, तो हम लेफ्ट साइड वाले पे उंगली रख देते हैं। अब देखो सबसे पहले हमें किसका वैल्यू निकालना है? ज़ीरो का। मैंने आपको बताया है जब पॉइंट के राइट साइड में हम प्लेस वैल्यू निकालने जाएँ तो सबसे पहले आपको क्या लिख देना है? ज़ीरो पॉइंट, उसके बाद हम किसी की प्लेस वैल्यू निकालेंगे। अब देखो ज़ीरो का प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो ये जानने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले देखना है ज़ीरो से पहले कोई नंबर आ रहा है, कोई भी नहीं आ रहा, मतलब सिर्फ ज़ीरो अकेला यहाँ पे आ जाएगा। तो हमारा ज़ीरो का प्लेस वैल्यू क्या हो गया? Zero point zero. Okay, I hope आप समझ रहे हो। अब देखो हमें फाइव का प्लेस वैल्यू निकालना है, तो फाइव का प्लेस वैल्यू निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, मैं आपको क्या बोला हूँ, अगर पॉइंट के आप राइट साइड का प्लेस वैल्यू निकाल रहे हो सबसे पहले आपको लिख देना है ज़ीरो पॉइंट। अब देखो फाइव का प्लेस नेम क्या है, देखो ये हमारा टेंथ्स होता है, ये हंड्रेड्स, तो इसका प्लेस नेम है हंड्रेड्स। अब देखो फाइव के पहले कुछ आ रहा है क्या? हाँ एक ज़ीरो आ रहा है, तो उसकी जगह पे हम एक ज़ीरो डाल देंगे। उसके बाद खुद फाइव है तो हम फाइव डाल देंगे, तो इसका क्या आ गया, इसका हमारा प्लेस वैल्यू आ गया zero point zero five. Okay, I hope आप अच्छे से समझ रहे हो। देखो एक और बात मैं आपको बताता हूँ, जब भी आप पॉइंट के लेफ्ट साइड का वैल्यू निकालोगे तो जो भी नंबर का आप अगर समझ लो पॉइंट के लेफ्ट साइड का निकालना है, आपने उंगली रखा पॉइंट के जो राइट साइड में उस पर, और अब समझ लो आप सेवन का निकालो तो सेवन के आगे देखना है कितना नंबर आ रहा है, उतना आपको ज़ीरो डालना है। वही पॉइंट के जब आप राइट साइड पे आओगे, ये साइड का जब आप प्लेस वैल्यू निकालने आओगे तो आपको आगे कितना नंबर आ रहा है वो ज़ीरो नहीं डालना, उससे पहले कितना नंबर आ रहा है उतने ज़ीरो आपको डालने हैं। जैसे कि हमने फाइव को लिखा तो उससे पहले कितना नंबर आया, एक है ज़ीरो, तो हमने एक ज़ीरो डाला। वही अगर हम लेफ्ट साइड का प्लेस वैल्यू निकालते हैं तो हमें क्या देखना रहता है कि नंबर के आगे जो नंबर अभी समझ लो सेवन का प्लेस वैल्यू है तो उसके आगे कितना नंबर आ रहा है, एक नंबर आ रहा है, तो हमें सेवेंटी मिला, एक नंबर की जगह हमें ज़ीरो डालना है। इस तरीके से आपको करना है सिंपली, ठीक है। अब चलो हम फोर्थ वाले पे चलते हैं। फोर्थ में क्या है थ्री पॉइंट फोर। अभी हमें इसका प्लेस वैल्यू निकालना है सबसे पहले लेफ्ट वाले नंबर का, तो राइट वाले पे उंगली रख दो। अब देखो यहाँ पे क्या है थ्री है, तो थ्री का प्लेस नेम क्या है यूनिट्स, इसका प्लेस वैल्यू क्या है थ्री, और उसके आगे कोई नंबर है नहीं है, तो मतलब सिर्फ थ्री आ जाएगा। उसके बाद देखो अब हम चलेंगे राइट साइड वाले पे, राइट साइड वाले पे जाएंगे तो लेफ्ट वाले पे उंगली रखेंगे, पॉइंट के लेफ्ट वाले पे, पॉइंट के राइट में फोर है, तो फोर है, इसका प्लेस नेम क्या है टेंथ्स, टेंथ्स रहता है ना, पहला नेम टेंथ से, उसके बाद हंड्रेड से आता है। तो देखो टेंथ से हमने लिखा। अब इसका प्लेस वैल्यू क्या है, देखो जब भी पॉइंट के राइट साइड का, अब राइट साइड का जब प्लेस वैल्यू लिखने वाले हो तो सबसे पहले आपको लिख देना है जीरो पॉइंट, उसके आगे कुछ करेंगे। तो देखो फोर का प्लेस वैल्यू क्या होगा, अब फोर से पहले कोई नंबर आ रहा है क्या, जो देखो पॉइंट के इधर नहीं, कुछ भी नहीं आ रहा है, तो हम सिर्फ जीरो पॉइंट फोर लिख देंगे, ठीक है। अब देखो फिफ्थ वाले पे आते हैं, यहाँ पे क्या है आपको जीरो पॉइंट फाइव नाइन। अब यहाँ पे हमें प्लेस वैल्यू लिखना है सबसे पहले लेफ्ट वाले नंबर की, तो हम राइट वाले पे अपनी उंगली रख देते हैं।
अब देखो यहाँ पे ज़ीरो है तो ज़ीरो कौन से प्लेस पे है? यूनिट्स पे है। तो ज़ीरो से ज़ीरो के आगे कोई नंबर आ रहा है? नहीं आ रहा है, मतलब यहाँ पे अकेला ज़ीरो खुद आ जाएगा। इसका प्लेस वैल्यू क्या होगा? ज़ीरो का ज़ीरो। अब हमें राइट साइड वाले का प्लेस वैल्यू निकालना है, तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट वाले पे पहले उंगली रख देते हैं। अब देखो पॉइंट के जब भी आपको राइट साइड का कोई भी प्लेस वैल्यू निकालना हो, सबसे पहले आपको क्या करना है, ज़ीरो पॉइंट लिख देना है। अब हम प्लेस वैल्यू निकालते हैं। अब देखो हमें फाइव का निकालना है, तो फाइव कौन से प्लेस पे है? टेंस पे। तो फाइव के पहले कोई नंबर आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है, मतलब कि हमें क्या करना है, डायरेक्ट फाइव लिख देना है। अब देखो हमें नाइन का निकालना है प्लेस वैल्यू। अब देखो ये पॉइंट के राइट साइड पे है, ये साइड है, तो उसके लिए हमें सबसे पहले ज़ीरो पॉइंट लिख देना है। इसके बाद हम नाइन का प्लेस वैल्यू देखेंगे, नाइन कौन सी प्लेस पे है, ये टेंथ से, ये हंड्रेड से, तो यहाँ पे हंड्रेड से। अब देखो नाइन के पहले कोई नंबर आ रहा है, हाँ एक नंबर आ रहा है, तो मतलब हमारा एक ज़ीरो आ जाएगा, ये नंबर की जगह ज़ीरो, उसके बाद खुद नाइन आ जाएगा, तो इसका हमारा प्लेस वैल्यू क्या हो गया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। ठीक है, तो इस तरीके से आप इजीली प्लेस वैल्यू निकाल सकते हो। ठीक है, आई होप आपको ये वाला प्रॉब्लम सेट अच्छे से समझ में आएगा। अभी अगले वीडियो में हम करेंगे problem set 39। ओके, तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.